जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Bajaj Steel कंपनी के बारे में। इस कंपनी से रिलेटेड बहुत सारे लोगों की क्यूरी आ रही थी कि इसके ऊपर एक पार्टिकुलर वीडियो लेकर आइए। बहुत से लोग ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं, तो इस वीडियो में उनकी चिंता को दूर करने का प्रयास करेंगे। जानेंगे कंपनी का कामकाज क्या है, कंपनी कैसी है, जो लोग फंसे हुए हैं उनका निदान क्या है और जो नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है उनकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। हम लोग जानते हैं कि जो Bajaj Steel कंपनी है उसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में और यह कंपनी स्टील बनाने का काम नहीं करती है। हालांकि यह कंपनी जो है, जो हैवी मशीन्स होते हैं उनके लिए कंपोनेंट्स और उससे संबंधित प्रोडक्ट बनाने का काम करती है और ये प्रोडक्ट भी जो होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं जो मशीन के, वो भी लोहा और स्टील के ही बने होते हैं। लेकिन यहाँ सिर्फ स्टील बनाने की बात नहीं हो रही है। Bajaj Steel जो कंपनी है सिर्फ बी एस ई पर लिस्टेड है, अभी तक यह एन एस ई पर लिस्टेड नहीं हुई है। अगर इस कंपनी का वैल्यूएशन की बात करें तो दोस्तों अभी कम होकर इस कंपनी का मार्केट कैप आ गया है सिर्फ दो सौ छप्पन करोड़ रुपए का और इस कंपनी का आज के दिन का जो शेयर प्राइस है चार सौ बानवे रुपया है। जब आप चार्ट देखते हैं इस कंपनी का, तो चार्ट में जब आप पूरा मैक्सिमम चार्ट देखेंगे तो इस जो कंपनी का ग्राफ रहा है शुरू से लेकर अभी तक, यानी कि दो हज़ार छह से देखेंगे तो दो हज़ार बीस तक लगभग सपाट रेंज में रहा है। और आपको बता दें कि दो हज़ार छह से लेकर दो हज़ार बीस तक इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है सिर्फ पच्चीस रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये के बीच ही रेंगते हुए नज़र आया आ रहा है इस ग्राफ में। यानी कि कह सकते हैं लगभग यहाँ चौदह पंद्रह सालों में कंपनी का शेयर प्राइस पच्चीस रुपये से बढ़कर डेढ़ सौ रुपये तक ही आया है। लेकिन इस कंपनी में जो रियल ग्रोथ आया है, जब लोग इस कंपनी के बारे में जाने और ये कहें कि जब लोग इसमें फंसना शुरू हुए, वो साल दो हज़ार बीस से इसमें आना शुरू हुए। देखिए, साल दो हज़ार बीस में इस कंपनी में असली ग्रोथ आया था, यानी कि असली तेज़ी आया था। क्यों आया था उसके बारे में आगे बात करेंगे, लेकिन आप ये समझिए कि दो जुलाई 2020 से इस कंपनी में एक तेज़ी आना शुरू हुआ और यह तेज़ी अगले साल यानी कि जुलाई 2021 तक बरकरार रहा। और आपको बता दूं कि जुलाई 2020 में इस कंपनी का शेयर प्राइस सिर्फ सौ रुपये के आसपास हुआ करता था और जुलाई 2021 तक इस कंपनी का शेयर प्राइस सौ रुपये से बढ़कर पंद्रह सौ रुपये तक चला गया था। यह इसका मैक्सिमम हाई और बावन वीक का हाई दोनों है। अब समझिए कि सिर्फ साल भर में किसी स्टॉक ने पंद्रह गुना का रिटर्न, मतलब अपने पैसों को पंद्रह गुना किया है, क्या शानदार रिटर्न दिया है इस कंपनी ने। और जब लोगों ने देखा कि कोरोना काल में भी इस स्टॉक का प्राइस तेज़ी से बढ़ रहा है तो लोग धड़ाधड़ इसमें इन्वेस्टमेंट करने लगे बिना इस कंपनी को जाने पहचाने। लोगों ने दबा के इन्वेस्टमेंट किया और जब किसी कंपनी में बाइंग प्रेशर बढ़ता है तो शेयर प्राइस बढ़ना स्वाभाविक है। शेयर प्राइस भी खूब बढ़ा, लेकिन फाइनली फरवरी 2022 के बाद इस स्टॉक में काफ़ी तेज़ी से गिरावट देखने को मिला और अभी भी देखेंगे फरवरी 2022 के बाद से तो इस स्टॉक में गिरावट ही देखने को मिल रहा है। अब सवाल है कि आगे कहाँ तक ये गिरावट बरकरार रह सकता है, तो देखिए इस कंपनी का जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल निकल कर सामने आ रहा है वो है चार सौ रुपया। उम्मीद है कंपनी का शेयर प्राइस अभी डाउन होकर चार सौ रुपये तक आएगा और उसके बाद फिर स्थिर होने के, यानी कि अभी जो डाउन ट्रेंड में है वहाँ इस प्राइस तक आके स्थिर हो जाएगा, फिर हो सकता है ऊपर जाए। अब समझिए, यहाँ मैंने आपको कहा कि इसमें इतना तेज़ी क्यों आया था उसके बारे में समझते हैं। देखिए, हुआ ये था कि सितंबर 2020 का जो क्वार्टरली रिजल्ट आया था कंपनी का, काफ़ी शानदार आया था। देखिए, अड़सठ करोड़ से बढ़कर इसका रेवेन्यू एक सौ करोड़ रुपया हो गया था। दिसंबर 2020 का भी क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी शानदार आया था, एक सौ अंठावन करोड़ हो गया था। जहां पहले इसका क्वार्टरली रिजल्ट सिर्फ टू डिजिट में आ रहा था, अब वह थ्री डिजिट में आने लगा था और प्रॉफिट भी बढ़ा था। देखिए तीन करोड़ से बढ़कर ग्यारह करोड़ पचास लाख कंपनी का प्रॉफिट हो गया था सिर्फ तीन माह में। सितंबर 2020 की यह मैं बात बता रहा हूँ आपको, सितंबर 2020 में कंपनी को यह प्रॉफिट हुआ था और ये प्रॉफिट आगे भी कंटिन्यूस वे में इसी तरह बढ़ते रहा। अगर मार्च दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो मार्च 2021 का जो क्वार्टरली रिजल्ट आया था इस कंपनी का सत्ताईस करोड़ उनचास लाख आया था। देखिए कहाँ तीन करोड़ चार करोड़ पहले प्रॉफिट हो रहा था, वो अब ग्यारह करोड़ बारह करोड़ सत्ताईस अट्ठाईस करोड़ उसको प्रॉफिट होने लगा था। तो इसकी बदौलत कंपनी में तेजी देखने को मिला। हालांकि जो प्रॉफिट और जो रेवेन्यू कंपनी का बढ़ा, ये कंपनी के दम पर, कंपनी के कामकाज, इसके बिजनेस मॉडल, इसके अच्छे मैनेजमेंट की बदौलत बढ़ा। लेकिन वर्तमान में क्या हो रहा है, अगर करंट सिचुएशन की बात करें तो देखेंगे मार्च 2022 का, यानी कि अभी जो पहले क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था कंपनी का, वो देखिए नवासी करोड़ से कम होकर बासठ करोड़ रह गया है। कहाँ पहले एक सौ अंठावन करोड़ एक सौ सैंतीस करोड़ कंपनी को प्रॉफिट होता था, अब सिर्फ बासठ करोड़, यानी कि जहाँ से ये बढ़ना शुरू हुआ था उससे भी कम हो गया है कंपनी का प्रॉफिट रेवेन्यू। तो जाहिर सी बात है शेयर प्राइस में गिरावट आएगा और जब रेवेन्यू कम हुआ तो प्रॉफिट भी कम होगा ही। तो इसका जो प्रॉफिट की बात करें तो चार करोड़ अस्सी लाख कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो कि पहले आप देख रहे थे ग्यारह करोड़ बारह करोड़ कंपनी को प्रॉफिट हो रहा था। और ये भी सही है कि जब कंपनी को प्रॉफिट नहीं होगा, कंपनी का रेवेन्यू कम होगा, तो कंपनी के ऊपर कर्जा बढ़ेगा। तो यह कर्जा देखिए पचास करोड़ से बढ़कर तिरसठ करोड़ हो गया है। पिछले क्वार्टर में या पिछले बार के जो डाटा में दर्शाया गया है इस वेबसाइट में, कंपनी को कंपनी के ऊपर जो कर्जा था पचास करोड़ का था, लेकिन अभी बढ़कर तिरसठ करोड़ हो गया, यानी कि कर्जा कंपनी का बढ़ते जा रहा है। तो अगर आने वाले समय में कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा होता है, कंपनी का फंडामेंटल बेहतर होता है, मजबूत होता है, तब तो ये कंपनी फिर से एक बार बाउंस बैक करेगी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो लोग ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं, मैं मान कर चलता हूँ कोई सात सौ आठ सौ हज़ार रुपये के लेवल पर बाई किया होगा, तो उनको चिंता करने की बात नहीं है। आप समय दीजिए, समय दीजिएगा तो आपको मुनाफा होगा, वरना आप लॉस में बेच के चल जाएगा तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, यदि कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उनके लिए अभी सही समय है, क्योंकि बाजार भी डाउन जा रहा है और उसका इफेक्ट भी इस कंपनी के ऊपर थोड़ा बहुत पड़ा है, जिसके बदौलत शेयर प्राइस में इतना गिरावट देखने को मिल रहा है। तो अगर आप बाई करना चाहते हैं तो एक सही समय देखकर आप इसमें थोड़ा लेस क्वांटिटी बाई कर सकते हैं और उसमें एंट्री ले सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। इस कंपनी से रिलेटेड यह अपडेट आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।